रुपेया जितना भी गिर जाए मगर इतना कभी नहीं गिर पाएगा जितना रुपेय के लिए इनसान गिर चुका है इनसान तब समझदार नहीं होता जब वो बड़ी बड़ी बातें करने लगी बलके वो समझदार तब होता है जब वो चोटी-चोटी बातें समझने लगता है अच्छा इनसान वो है जो किसी का दिया हुआ धुक तो भुला दे मगर किसी की दी हुई महब्बत औ शवकत कभी न भुलाए अगर इनसान अपनी उंगलियों का इस्तमाल अपनी ही गलतियों को दिनने के लिए करे तो दूसरों पर उंगली उठाने का वक्त ही न मिलेगा इनसान इनसान को डस रहा है और साम बैठा हंस रहा है माफी वो इनसान दे सकता है जो अंदर से मजबूत हो खोखले इनसान सिरुबदले की आग में चलते रहते हैं इनसान की फित्रत है वो किसी भी चीज़ की दो बार कदर करता है मिलने से पहले खो देने के बाद इनसान को उसके जर्फ से ज़्यादा मिलने लग जाए ना तो वो खुद को इनसान नहीं कुछ और ही समझने लगता है इनसान तो हर जगा पैदा होते हैं मगर इनसानियत कहीं कहीं जनम लेती है इनसान मौत से बचने की कोशिश करता है जहन्नम से नहीं हला ना के कोशिश करने से इनसान जहन्नम से बच सकता है लेकिन मौत से नहीं झाल्ट झाल।